यूपी उपचुनाव की बड़ी तैयारियां, बीजेपी ने जारी की है प्रत्याशियों की लिस्ट। मैनपुरी लोकसभा से रघुराज शाक्य प्रत्याशी, खतौली से विधानसभा से राजकुमारी सैनी प्रत्याशी। खतौली से राजकुमारी सैनी और मदन भैया के बीच जंग। रामपुर विधानसभा से आकाश सक्सेना प्रत्याशी। मैनपुरी से तीन प्रत्याशियों के नाम आए हैं सामने, जिसमें सपा से डिंपल यादव के सामने बीजेपी के रघुराज शाक्य खड़े हैं। सुभाषपा से भी रमाकांत कश्यप को उतारा है मैदान में। रामपुर से आकाश सक्सेना बने बीजेपी के प्रत्याशी। सपा से रामपुर के लिए अब तक नहीं हुई है प्रत्याशियों की घोषणा। यूपी उपचुनाव के लिए बीजेपी ने प्रत्याशियों की घोषणा कर दी है, जिसमें मैनपुरी लोकसभा से रघुराज शाक्य प्रत्याशी घोषित हुए हैं। इस खबर पर हमारे संवाददाता गौरव हमारे साथ मौजूद हैं। गौरव, यूपी उपचुनाव के मद्देनजर बीजेपी ने प्रत्याशियों की सूची घोषित कर दी है, जिसमें मैनपुरी लोकसभा से रघुराज शाक्य को प्रत्याशी उतारा है, वो भी डिंपल यादव के सामने। मैनपुरी से रघुराज शाक्य इस समय मैदान पे हैं। जी
जी बिल्कुल मनीष, कयासों का दौर खत्म हुआ और जैसे हम देखते हैं, हमें पहले भी आपको कई बार जब मामले में चर्चा हुई है, जब मामले में बात हुई है, तो मैंने स्पष्ट रूप से कहा था कि बीजेपी मंथन के बाद कोई परिणाम लाती है और मंथन के बाद ही प्रत्याशी को नाम जाहिर करती है। हालांकि तमाम कयास लाया गया, पन्ना यादव भूपेन्द्र जो भूपेन्द्र सिंह है प्रदेश अध्यक्ष भारतीय जनता पार्टी उत्तर प्रदेश के, उनसे मिलने भी गई थी, तमाम तरह के कयास लगाए जा रहे थे और ये भी माना जाता है बहू के खिलाफ बहू ही यहाँ उतारी जाएगी।
जी जी।
पर तमाम कयासों को दरकिनार करने की जो कि बीजेपी की शैली है कि जो भी यहाँ पर कयास लगाया जाता है तो कयास को उलट बीजेपी मंथन करने के बाद प्रत्याशी घोषित करती है।
जी।
और हुआ भी, मैनपुर में रघुराज शाक्य, शाक्य वोट ज़्यादा है, कश्यप वोट ज़्यादा है, जिस तरह से वहाँ पर पिछड़ी जाति के एस सी एस टी के जो वोट बैंक है वो खासा है, उसके चलते यहाँ पर रघुराज शाक्य को यहाँ पर उतारा गया है। इसके अलावा हम बात करें मनीष रामपुर की, रामपुर से आकाश सक्सेना को उतारा गया, जो कई बार आजम खान के खिलाफ मोर्चा खोल चुके हैं, कई बार उनके उनके ऊपर उनके द्वारा आजम खान को लेकर यहाँ पर आपकी एफ I R दर्ज कराई गई है, मामले उठाए गए हैं। तो कहीं ना कहीं यहाँ पर आकाश सक्सेना को यहाँ पर उम्मीदवार बनाया है। और भाई खतौली में हम देख रहे थे जहाँ पर सपा और रालोद ने एक उम्मीदवार उतारा था मदन भैया, सख्त रूप से उम्मीदवार मदन भैया, उनके खिलाफ यहाँ पर विक्रम सैनी, जिनकी अभी हाल में ग्यारह अक्टूबर दो हज़ार बाईस को उनको सजा का ऐलान हुआ था दो साल की, उनकी सदस्यता रद्द की गई थी और उसके बाद वो सीट रिक्त घोषित की गई थी। वहाँ पर राजकुमार सैनी राजकुमारी सैनी को उतारा गया, जो कि विक्रम सिंह सैनी की धर्मपत्नी है। तो यहाँ पर जो एक व्यवस्था हम देख रहे हैं लगातार कि अगर कोई कोई सीट रिक्त होती है तो वहाँ पर परिवार के लोग उतारे जाते हैं। अगर दिवंगत हैं, एक्सपायर होगा तो हम देखते हैं कि यहाँ पर उनकी पत्नी उतरेगी या फिर उनका पुत्र उतरेगा।
जी
जैसा कि हमने गोला गोकर्णनाथ में देखा, उसी कवायद पर चलते हुए यहाँ पर जो खतौली है, खतौली से विक्रम सिंह सैनी की धर्मपत्नी राजकुमारी सैनी लड़ रही हैं, जो कि उनके पति को अभी अयोग्य घोषित करते हुए सदस्यता रद्द कर दी गई थी। उसके बाद सीट रिक्त घोषित की गई और फिर अब यहाँ पर प्रत्याशी उतारे गए हैं। चुनाव मनीष महत्वपूर्ण हो गया है, घोषणा हो गई। हालांकि अभी तक रामपुर से समाजवादी पार्टी से प्रत्याशी कौन होगा इसकी घोषणा भी बाकी है।
जी
हो सकता है कि कुछ समय बाद इसकी घोषणा भी हो जाए। तो चुनाव महत्वपूर्ण है क्योंकि नामांकन शुरू हो चुके हैं, डिंपल यादव नामांकन कर चुकी है और कहीं ना कहीं मनीष ये चुनाव बहुत संघर्षपूर्ण होने वाला है कि भारतीय जनता पार्टी हर सीट पर बहुत मेहनत करती है और इस बार समाजवादी पार्टी भी अपनी पुरानी जो विरासत है मैनपुरी की, रामपुर की, उसको बचाने के लिए पूरा प्रयास करती नजर आएगी।
जी गौरव, सबसे ज़्यादा जो टक्कर होने वाली है वो मैनपुरी में होने वाली है, जिसमें कि बीजेपी ने रघुराज शाक्य को प्रत्याशी के रूप में वहां से उतारा है और डिंपल यादव खुद वहां पे सपा से इस समय प्रत्याशी हैं।
जी
आपको क्या लग रहा है कि डिंपल यादव के समकक्ष अगर देखा जाए तो रघुराज शाक्य कितने मजबूत कैंडिडेट वहां पर हैं बीजेपी के?
देखिए, मजबूत, देखिए अगर समीकरण की बात करें तो निश्चित रूप से समीकरण बेहतर है और समीकरण के चलते यहाँ पर इसका लाभ डिंपल यादव को मिल सकता है। महिला उम्मीदवार है, कन्नौज से पूर्व सांसद भी रही हैं।
जी
इसके अलावा मुलायम सिंह यादव जो कि समाजवादी पार्टी के बड़े नेताओं में एक माने जाते रहे हैं, अच्छा जुड़ाव उनका है, कार्यकर्ताओं में अच्छी पहुंच थी उनकी, तो निश्चित रूप से इसका उनको लाभ मिल सकता है। इसके अलावा महत्वपूर्ण यहाँ पर विषय ये भी है कि रघुराज शाक्य के उतारे जा रहे हैं, समीकरण क्या कहते हैं, सहानुभूति का वोट भी यहाँ पर निश्चित रूप से जो पार्टी होती है उसको मिलता है। जैसा मैं अभी देखा था कि गोला गोकर्णनाथ में जिस तरह से भारतीय जनता पार्टी का उम्मीदवार जीता था अमन गिरी, जो कि वहाँ के दिवंगत नेता, दिवंगत विधायक अरविंद गिरी के पुत्र थे, तो उनको इसका लाभ मिला। तो कहीं ना कहीं यहाँ पर सहानुभूति वोट भी मनीष मिल सकता है, उसका लाभ यहाँ पर डिंपल यादव को निश्चित रूप से मिलने की उम्मीद रहेगी। पर चूंकि चुनाव महत्वपूर्ण है, उसके पहले भी हमने देखा है रामपुर आजमगढ़ में लोकसभा चुनाव हुआ था, वहाँ पर भी मानी जो परंपरागत सीट रही है, विरासत रही सपा की, वहाँ पर जीती नहीं है भारतीय जनता पार्टी। तो यहाँ पर भी आजमगढ़ में अगर जीत सकती है, रामपुर भी जीत सकती है, तो निश्चित रूप से मैनपुरी बदलाव हो सकता है। पर चूंकि समीकरण है, सहानुभूति भी यहाँ पर रहेगी, महिला उम्मीदवार भी हैं, सपा प्रमुख अखिलेश यादव की पत्नी भी है, मुलायम सिंह यादव की बहू भी है, तो कहीं ना कहीं थोड़ा लाभ यहाँ को मिलने की उम्मीद रहेगी। हालांकि अगर रामपुर की बात करें तो रामपुर में भी यहाँ पर जो टक्कर है पूरी मानेंगे, क्योंकि आजम खां के रिक्त होने के बाद, यानी सदस्य रद्द होने के बाद सीट रिक्त हुई है। आकाश सक्सेना आजम खां के बीच हो सकता है कौन उम्मीदवार उतारा जाएगा, आजम खां के अलावा कौन तंजीम फातिमा उतारी जाती हैं, अब्दुल्ला आजम उतारे जाते हैं, या कोई अन्य उम्मीदवार देखा जाता है, या किसी अन्य नाम की घोषणा सपा करती है। फिलहाल ये अभी प्रश्न चिन्ह है, घोषणा बहुत जल्दी हो जाएगी। पर निश्चित रूप से अगर चुनाव देखा जाए तो मनीष यहाँ पर आजम खान और और शुद्ध रूप से यहाँ पर बीजेपी के बीच ही रहेगा, क्योंकि कोई भी वहाँ पर उतारेगा, क्योंकि वहाँ पर वर्चस्व आजम खां का रहा है रामपुर में, और निश्चित रूप से अगर वहाँ पर बीजेपी सीट जीतती है तो कहीं ना कहीं आजम खां की हार होगी, क्योंकि वही वहाँ पर विधायक थे और अब आयोग घोषित करने के बाद उनकी सीट रिक्त हुई है। तो कहीं ना कहीं ये चुनाव भले ही आजम खां प्रत्याशी नहीं बनाया जाए, पर कहीं ना कहीं ये चुनाव जो है वो आजम खां और वर्सेस बीजेपी के द्वारा ही रहेगा।
इससे पहले कुछ दिनों पहले ही डिप्टी सी एम ब्रजेश पाठक रामपुर के दौरे पे गए थे, जहां पे उन्होंने कार्यकर्ताओं और पदाधिकारियों से मुखातिब हुए थे और रामपुर उपचुनाव को लेकर उन्होंने मंथन भी किया था और दिशा निर्देश भी दिए थे। आपको क्या लगता है कि सपा ने अब तक, क्योंकि आजम खां की सीट रिक्त होने के बाद वहां पे तंजीम फातिमा को आ, उनके उपचुनाव के लिए खड़ा किया जा रहा था, ऐसे ही कयास लगाए जा रहे थे, लेकिन अभी तक वो नाम उजागर क्यों नहीं हो पाए?
जी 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 माने मंथन चल रहा है, किसको उतारा जाए। मैं पहले आप पहले आपकी स्थिति रहती है।
जी
बीजेपी सपा हम देखते हैं, कई चुनाव हमने ये आकलन किया है कि सपा भी वेट करती है, इंतजार करती है, बीजेपी अपनी लिस्ट घोषित करे और बीजेपी कहीं ना कहीं इंतजार करती है, समाजवादी पार्टी अपनी अपनी जो प्रत्याशी उतारे घोषित घोषित करे। तो कहीं ना कहीं यहाँ पर सोच होती है कि आप उतारेंगे उसके बाद उसके हिसाब से हम यहाँ उतारेंगे। फिलहाल यहाँ पर सपा ने पहले उतार दिया था, उसके बाद रघुराज शाक्य की यहाँ घोषणा हुई है। हालांकि यहाँ पर रामपुर में आकाश सक्सेना उतार दिया गया, बीजेपी ने पहल की है। और समाजवादी पार्टी किसको उतारती है अभी फिलहाल भविष्य के घर में नहीं है मनीष, पर निश्चित रूप से जो भी उतारा जाएगा उसके ऊपर दबाव यही रहेगा कि आजम खां की विरासत रामपुर की है, उपचुनाव की विधायकी वो जीते हुए थे, तो निश्चित रूप से उनको विरासत को भी समझना है। और यहाँ पर जो एक मैनपुरी में है जो स्थिति शायद पलट जाए या बदलाव हो वो तो खैर बात की बात है, पर यहाँ पर रामपुर खतौली खतौली में बीजेपी के विधायक विक्रम सैनी थे, कबाल कांड के चलते उनको हटाया गया था, इसके बाद अब सीट रिक्त हुई थी, तो वहाँ पर बीजेपी की साख दांव पर है। और कहीं ना कहीं अब रामपुर, मैनपुरी और खतौली इसके इस चुनाव के तहत अब ये संघर्ष देखा जा रहा है बीजेपी और सपा सपा के बीच में, क्योंकि निश्चित रूप से हम देखते हैं कि जब भी कोई उत्तर प्रदेश चुनाव होता है तो जो महत्वपूर्ण लड़ाई है वो बीजेपी और सपा के बीच में ही रहती है। और फिलहाल अभी ये तीनों उपचुनाव है आकर्षण के केंद्र बने हुए हैं, चर्चा के केंद्र बने हुए हैं, राजनीति इसी पर हो रही है और निश्चित रूप से जल्दी इसका वोटिंग भी होगी, परिणाम भी सामने आएगा।
गौरव, खतौली विधानसभा सीट से राजकुमार सैनी आपको कितनी मजबूत प्रत्याशी बीजेपी की नजर आ रही है?
जी देखिए मनीष, पहले विक्रम सिंह सैनी जीते थे और निश्चित रूप से जो उनके जीतने के बाद उनके कारण जो उनके ऊपर मुकदमा रहा कबाल कांड की दो हज़ार अगस्त दो हज़ार तेरह का जो मामला था कबाल कांड के चलते, उसके चलते उनको ग्यारह अक्टूबर दो हज़ार बाईस को सजा का ऐलान हुआ था और दो, दो साल की सजा के ऐलान के बाद उस सीट को लेकर रिक्त घोषित की गई थी, सदस्यता उनकी रद्द की गई थी। तो कहीं ना कहीं उनकी पत्नी है तो मेरे ख्याल से थोड़ा लाभ यहाँ पर उनको बिल्कुल मिल, मिलना चाहिए और मिलेगा भी हो सकता है। पर यहाँ पर जिस तरह से सपा और रालोद ने संयुक्त प्रत्याशी उतारा है, पश्चिम की सीट है और निश्चित रूप से यहाँ पर रालोद का भी ठीक ठाक जो समीकरण रहते हैं, सपा के समीकरण भी रहेंगे, तो निश्चित रूप से यहाँ पर टक्कर तो होगी। अब पर चूंकि पुराने विधायक विक्रम सिंह सैनी रहे हैं तो कहीं ना कहीं उसका लाभ यहाँ पर उनकी पत्नी को मिलना चाहिए। हो सकता है उसका लाभ मिले, हो सकता है कि भारतीय जनता पार्टी खतौली पर जो है दोबारा अपना भारतीय जनता पार्टी अपना परचम लहरा सके।
गौरव, सुभाषपा के अध्यक्ष से भी हमारी बात हुई थी तो उन्होंने भी कहा था कि प्रदेश के हर उपचुनाव में वो अपने भी प्रत्याशी उतारेंगे। उन्होंने यहाँ से रमाकांत कश्यप को उतारा है, तो सुभाषपा भी कहीं ना कहीं उपचुनाव में कूद पड़ी है।
जी जी
और आपको क्या लगता है कि ये रमाकांत कश्यप कितने मजबूत कैंडिडेट के तौर पर सुभाषपा के हैं और कितनी कड़ी टक्कर दे सकते हैं वो?
जी जी देखिए, अभी दोनों दो प्रत्याशी उतारे हैं, रमेश प्रजापति और रमाकांत कश्यप। अब टक्कर मनीष तो अलग बात है, समीकरण जरूर बिगड़ेंगे यहाँ पर, क्योंकि जीतने की उम्मीद बहुत बहुत लंबी नहीं बता सकती, क्योंकि अभी अभी वो बहुत बड़ी पार्टी तो नहीं कहेंगे, पर निश्चित रूप से जिस तरह से उन्होंने अभी विधायक की, उनके विधायक पहले चार थे अब छः हैं, और लगातार हम देख रहे हैं कि वो अभी उन्होंने हाल हाल में ही आपने देखा था सावधान यात्रा ही उन्होंने की थी, तो कहीं ना कहीं इसका वो लाभ उठाने का प्रयास करेंगे।
जी जी
समीकरण उनके पक्ष में हालांकि जरूर है, पर जीत जाए अभी फिलहाल इस चमत्कार की उम्मीद कम है, क्योंकि हमने अभी देखा है विधानसभा चुनाव में कि जिस तरह से उनको केवल कई सीटों पर लड़े थे पर उतना उनको लाभ नहीं मिला था, उसके बाद सपा से उनका गठबंधन भी अलग हो गया, तो कहीं ना कहीं यहाँ पर उतार के समीकरण जरूर यहाँ पर खराब करने का प्रयास करेंगे। हो सकता है बदलाव अगर हो और अगर वास्तव में रमाकांत कश्यप जीतते हैं तो कहीं ना कहीं बहुत बड़ा संकेत माना जाएगा सुभाषपा के लिए भी, और निश्चित रूप से ये संदेश जाएगा भाजपा और सपा के लिए कि अगर समीकरण होते हैं तो वहाँ पर कोई प्रत्याशी जीत सकता है। मनीष
गौरव, बीजेपी सपा पसमांदा समाज को लेकर भी खींचतान मची हुई है और बराबर उनको अपनी तरफ करने के लिए दलित पिछड़ों की राजनीति जो मुस्लिम की तरफ से ये इस समय हो रही है, आपको कितना क्या लगता है कि कितना फायदा इसको बीजेपी को इसका मिल सकता है?
जी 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 देखिए, बीजेपी के अपना एक थिंक टैंक है और अपनी संगठन की रणनीति है, और उन्होंने पहले भी जो इस तरह के सम्मेलन कराए थे, हालांकि मुस्लिम वर्ग का कोई उन्होंने सम्मेलन नहीं कराया था, चौदह, सत्रह, उन्नीस या बाईस के चुनाव की बात करें, पर मनीष यहाँ पर पसमांदा समाज का सम्मेलन करा रहे हैं।
जी
पसमांदा समाज की अगर भागीदारी की बात बात करें तो लगभग लगभग सत्तर अस्सी परसेंट भागीदारी उनकी कुल भागीदारी की उत्तर प्रदेश की है, और निश्चित रूप से यहाँ पर वो समाज को उन्होंने टिकट देने की बात भी कही है। उन्होंने कहा है कि निकाय चुनाव में तरजीह देंगे उनको, तो कहीं ना कहीं यहाँ पर हो सकता है कि उनका जो ये मास्टर स्ट्रोक है वो काम करे, क्योंकि हम देख रहे हैं आज़म खां के चलते हम नज़र आ रहा था कि कुछ जो है मुस्लिम वर्ग का जो वोट बैंक है वो कहीं ना कहीं थोड़ा सहन लग रहा थी कि कहीं ना कहीं नाराज़गी है, उसका लाभ हो सकता है यहाँ भारतीय जनता पार्टी उतारे। हालांकि सभी दल मुस्लिम वर्ग पर अपने अपनी बोलते हैं कि वो वर्ग हमारा हमारा साथ देगा, पर मुस्लिम वर्ग किसका साथ देता है फिलहाल अभी तक यह अच्छा प्रश्न है। पर निश्चित रूप से चूंकि निकाय चुनाव भी है, दो हज़ार बाईस का चुनाव हो चुका है, उसका चौबीस चुनाव यहाँ महत्वपूर्ण चुनाव होने वाला है। अब चुनाव में मुस्लिम वर्ग किसके साथ आता है महत्वपूर्ण पहेली रहेगी, पर निश्चित रूप से पसमांदा समाज का सम्मेलन करा करा के, चाहे रामपुर की बात करें, चाहे बरेली की बात करें, लखनऊ में भी हो चुका, तीन जगह हो चुका है, तो कहीं ना कहीं अब इस वर्ग को भी कुछ वोट बैंक अपने प्रयास कर अपने पाल में करने का प्रयास बीजेपी करती चली आ रही, क्योंकि चौबीस के चुनाव महत्वपूर्ण है मनीष, और यहाँ पर प्रत्येक वर्ग का अगर वोट बैंक मिलेगा, वोट मिलेगा, तभी भारतीय जनता पार्टी यहाँ पर तीसरी बार सत्ता की कुर्सी पर आसीन हो सकेगी।
जी फिलहाल गौरव, उपचुनाव को लेकर सभी पार्टियां अपनी अपनी कमर कस चुकी हैं, अपने अपने प्रत्याशियों को वहां पे उतारने का ये सिलसिला जो है जारी हो चुका है। फिलहाल अब देखना यह है कि डिंपल यादव बाजी मारेंगी या फिर मैनपुरी से रघुराज शाक्य बाजी मारने की स्थिति में दिखते हैं। फिलहाल इस खबर पर जुड़ने के लिए आपका बहुत बहुत धन्यवाद। फिलहाल यूपी उपचुनाव को मद्देनजर रखते हुए बीजेपी ने अपने प्रत्याशियों की लिस्ट जारी कर दी है और निरंतर ये सभी जिलों में अपने प्रत्याशियों की लिस्ट जारी करके अपना परचम लहराने की पूरी रणनीति के तहत बीजेपी काम कर रही है। फिलहाल इस खबर पर इतना ही। देश प्रदेश की खबरों के लिए देखते रहिए prime tv. नमस्कार।
कुछ भाव पुष्प।
आप देख रहे हैं prime TV, सच साहस सरोकार।